गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ सभी बहुत अच्छे होंगे। Today is twentieth of May 2022 और डे है फ्राइडे। तो चलिए कुछ क्वेश्चन लेते हैं रीजनिंग के। काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। यूपीएससी सी सेट में जो वो पहले पूछे जा चुके हैं, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है कि a gardener increase the area of his rectangular garden by increasing its length by 40% and decreasing its width. Width बोल दो या ब्रेड्थ बोल दो, बात एक ही है, चौड़ाई। ट्वेंटी परसेंट जो उसने विड्थ जो उसकी डिक्रीज कर दी। The area of the new garden has increase by twenty percent, twelve percent, eight percent and ये वो रहे कि सेम रहेगा ओल्ड के साथ। ठीक है, तो देखिए एक रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल जो होता है उसकी अपोजिट साइड जो वो इक्वल होती है, आपको पता है। तो जो लंबे वाली होगी वो लेंथ बोल दो और जो छोटे वाली होगी वो ब्रेड्थ होगी। इसने बोला कि लेंथ जो वो कितनी बढ़ा दी, फोर्टी परसेंट जो वो बढ़ा दी। तो अगर मैंने इसको जो वो हंड्रेड मान के चला कि पहले जो वो हंड्रेड थी तो फिर जब वो फोर्टी बढ़ गई मतलब कि वन फोर्टी हो गई होगी। ये ये मैं लेंथ की बात कर रहा हूँ। इसको जो वो ऐसे वैसे और भी तरीके हैं कई सारे सॉल्व करने के, लेकिन ये जो मुझे काफ़ी अच्छा तरीका लगता है तो मैं ऐसे ही इसको सॉल्व करता हूँ। और अगर हम ब्रेड्थ की बात करें तो ब्रेड्थ को अगर मैंने हंड्रेड मान लिया तो ब्रेड्थ में इसने बोला था कि ट्वेंटी परसेंट का जो वो डिक्रीज़ हो गया, ट्वेंटी परसेंट का डिक्रीज मीन्स एटी हो गया। ठीक है, अगर हम यहाँ से जब इनकी रेशो निकाल लें तो इस लेंथ लेंथ और ब्रेड्थ की, ठीक है, तो जीरो से जीरो काट दी मैंने, मैं कुछ और कलर से इसको लिखता हूँ, जीरो से जीरो, और यहाँ से फाइव से काट दो, फाइव यस फाइव से नहीं टू से कटेगा, तो टू फाइव जा एंड टू सेवन जा, तो फाइव रेशो सेवन जो वो यहाँ पे लेंथ की रेशो निकल गई, लेंथ लेंथ की। और ब्रेड्थ की अगर निकालें तो जीरो से जीरो काट दिया, तो फिर से दो सौ काट दो इसको, तो यहाँ पे आ जाएगा फाइव टू जा एंड फोर टू जा, फाइव रेशो फोर आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे आ गया फाइव रेशो फोर। ठीक है, तो अगर हम देखें कि लेंथ जो वो देखिए लेंथ जो वो हमारी यहाँ पे थी फाइव, ठीक है, लेंथ लेंथ जो वो फाइव थी। जब हमने जो वो इसको फाइव फाइव और अगर हम हाँ इसके जो, क्योंकि हमारा जो फार्मूला होता है लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेड्थ एरिया का, तो ये जो हमारी लेंथ और ब्रेड्थ है और ये जो हमारी न्यू जो भी लेंथ ब्रेड्थ है वो ये बनी। ठीक है, तो अगर हम इसको सॉल्व करें साइड में तो फाइव फाइव जा हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, और ये जो नई बनी फिर सेवन फोर जा हो जाएगा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट। तो ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी एट में जो वो कितने का इंक्रीज़ हुआ, तीन का इंक्रीज़ हुआ, क्योंकि ये परसेंटेज में पूछा है तो ट्वेंटी फाइव में से तीन का इंक्रीज़ हुआ, तो हम लोग लिखेंगे तीन का इंक्रीज़ हुआ, तो थ्री अपॉन कितने में से, ट्वेंटी फाइव में से ट्वेंटी फाइव, और परसेंटेज में पूछा है क्योंकि तो हंड्रेड, तो ट्वेंटी फाइव फोर जा होता है हंड्रेड और फोर थ्री जा होता है twelve percent is the answer, has increase by twelve percent. तो कुछ इस तरह से इसको जो वो सॉल्व किया जा सकता था।
वैसे इसका जो वो एक और तरीका है जिसको मैं यहाँ पे बता देता हूँ, और इसी आ, इसी सीरीज़ में जो वो जैसे प्रीवियस ईयर की हम सी सेट के क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं तो इसी में ही जो मैंने फार्मूला भी आपको बताया था कि जब भी ऐसा जो वो इंक्रीज या डिक्रीज वाला क्वेश्चन आ जाए तो ए और बी, ए बी का फार्मूला लगा दीजिए, ए प्लस बी और यहाँ बीच में होता है प्लस और ए मल्टीप्लाई बी अपॉन में हो जाएगा हंड्रेड। तो ए और बी क्योंकि दो चीज़ दी है इंक्रीज डिक्रीज, तो ए को मान लो फोर्टी और बी क्योंकि डिक्रीज हो रहा है तो माइनस ट्वेंटी मानेंगे, तो यहाँ प्लस की जगह माइनस ट्वेंटी हो गया, ठीक है। और यहाँ पे ए और बी में से जो बी नेगेटिव रहेगा तो यहाँ पे प्लस की जगह प्लस माइनस नेगेटिव हो जाएगा और यहाँ पे हो जाएगा फोर्टी मल्टीप्लाई बाई ट्वेंटी, ठीक है, फोर्टी मल्टीप्लाई बाई ट्वेंटी अपॉन में हंड्रेड आ जाएगा। तो इसको सॉल्व करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर भी डायरेक्ट जो वो ट्वेल्व परसेंट आ जाएगा। तो जिस तरीके से मैंने पहले किया वैसे इस तरीके से जो डायरेक्ट फार्मूला लगा करके जो इसको सॉल्व किया जा सकता था, ठीक है। लेकिन मुझे जो वो पिछले वाला पसंद है। अगर आपको जो वो कौन सा मेथड जो पसंद आया आप बताइए, ठीक है। तो यहाँ से जीरो जीरो मैंने काट दी, जीरो जीरो यहाँ पे काट दी, फोर टू जा एट हो गया, ठीक है। फोर्टी में से ट्वेंटी माइनस हुआ ट्वेंटी बचा, तो ट्वेंटी में से एट माइनस होगा, ठीक है। यहाँ पे ट्वेंटी बचा और यहाँ पे एट बचा, ट्वेंटी में से एट माइनस हुआ ट्वेल्व आ गया, देखिए, ठीक है। तो कुछ इस तरह से भी इसको किया जा सकता था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। यहाँ पे बोला है कि straight line segment is thirty six centimetre long. तो एक स्ट्रेट लाइन है वो जो वो लाइन सेगमेंट है तो लाइन सेगमेंट वो होता है जिसके वो बिल्कुल स्ट्रेट होता है। एक लाइन होती है, लाइन का एक पार्ट होता है, मतलब दो एंड पॉइंट हो जाएंगे उसके। और इसने बोला कि थर्टी सिक्स सेंटीमीटर जो वो लंबी है। Point are to be marked on the line from both the end point. तो यहाँ से वो दोनों एंड पॉइंट से जो वो एंड पॉइंट सॉरी मार्क किए जाएंगे कुछ पॉइंट, ठीक है। इसने बोला कि फ्रॉम ईच एंड, हर एक एंड से जो वो the first point it is as a distance of एक सेंटीमीटर, मतलब कि इस साइड से मैंने एक साइड से करता हूँ पहले, इस साइड से चला तो एक सेंटीमीटर मान लो यहाँ जैसे आया फ्रॉम the end, ठीक है, एंड से एक पॉइंट जो वो पहले वाला यहाँ पे आ गया एक पॉइंट पर, ठीक है, एक सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर। सेकंड पॉइंट इसने बोला कि distance of two centimetre from the first point, तो फर्स्ट पॉइंट से दो सेंटीमीटर, तो एक पॉइंट यहाँ पे वो यहाँ जैसे हो जाएगा सेकंड पॉइंट, ठीक है, ये हो गया सेकंड पॉइंट हमारा, ठीक है। ऐसे जो वो यहाँ पे जैसे फिर आगे जैसे जो वो लेंथ बढ़ती जाएगी, आपको पता है इसने बोला होगा कि थर्ड पॉइंट से जो वो आ, मतलब कि तीन सेंटीमीटर की डिस्टेंस, ऐसे ऐसे जो वो आगे तक चलना पड़ेगा हमें, ठीक है। फिर जो वो देखिए इसको कैसे सॉल्व किया जाए, फर्स्ट पॉइंट हो गया, फिर जो वो सेकंड पॉइंट आ जाएगा, फिर थर्ड पॉइंट आ जाएगा, ऐसे ऐसे चलता रहेगा आगे तक, अप टू एन पॉइंट तक मैंने मान लिया इसको। और टोटल कहाँ तक जाएगा, थर्टी सिक्स तक ये जाएगा, ठीक है। अगर हम इसको देखें कि यहाँ पे वैसे और भी तरीका है इसको सॉल्व करने का, कि हम देखें कि फर्स्ट जो भी नेचुरल एन नेचुरल नंबर होते हैं उनको सम करने का जो तरीका है वो है n into n plus one upon में आ जाएगा टू, ठीक है। तो इक्वल टू थर्टी सिक्स जब इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा एन स्क्वायर प्लस एन और यहाँ पे हो जाएगा थर्टी सिक्स टू जा सेवेंटी टू और जब इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा हमारे पास एट। मतलब कि इस साइड से जब चले तो एट आ जाएँगे, अब दूसरी साइड से जब चलेंगे तो एट या इस साइड से हो जाएँगे, लेकिन एट एट जो वो कितना हो जाएगा सिक्सटीन, सिक्सटीन इसका आंसर नहीं होने वाला। क्यों? क्योंकि हमने जो पॉइंट माने थे, जो एंड पॉइंट थे, वो जो वो फर्स्ट पॉइंट जो वो हमने नहीं लेने हैं, इसलिए दो, दो माइनस कर दीजिए सिक्सटीन में से, तो कितना आ गया फोर्टीन। अब आप बोलेंगे कि सॉरी हाँ दो माइनस किया तो फोर्टीन आ गया, तो फोर्टीन इसका आंसर होगा नहीं, फोर्टीन भी इसका आंसर नहीं होने वाला। फोर्टीन में से दो माइनस और करना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि दो पॉइंट जो वो बीच में कॉमन आ रहे हैं, ठीक है। इसको मैं जो वो दूसरे तरीके से बताता हूँ, फिर जो आपको पता लगेगा कि दो पॉइंट कैसे कॉमन आ रहे हैं, ठीक है। तो मतलब कि फोर्टीन में से भी तो दो माइनस करना पड़ेगा, फिर ट्वेल्व इज़ द आंसर, ठीक है। दो पॉइंट देखिए कॉमन कैसे आएँगे, इस साइड से जब चले और इस साइड से जब चले होंगे तो बीच में जो वो यहाँ पे टेन या ट्वेल्व पर जो वो यहाँ पे जब भी जो भी पॉइंट आएगा वो जब वो कॉमन आएगा, इसलिए वो पॉइंट जो वो माइनस करना पड़ेंगे, ठीक है। एक सेंटीमीटर पर आया, फिर एक सेंटीमीटर से इसने बोला कि दूसरा पॉइंट जो वो दो सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर है, फिर तीसरा पॉइंट जो वो तीन सेंटीमीटर की डिस्टेंस पर है यहाँ जैसे आएगा, फिर चौथा पॉइंट जो वो फोर सेंटीमीटर की डिस्टेंस पर है, एक दो तीन चौथा ऐसे, फिर जो वो फिफ्थ जो वो यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच सेंटीमीटर की डिस्टेंस पर है, ऐसे ऐसे जो पॉइंट लगाए जा रहे हैं, ठीक है। तो कुछ इस तरह से जो वो इसको सॉल्व किया जा सकता था। चलिए एक और क्वेश्चन लेते हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और इसमें एक ही कंसेप्ट जो वो यूज़ होगा। देखिए कैसे, if Sohan while selling two goats at the same price, ठीक है, सेम प्राइस है, make makes a profit of ten percent and one goat and suffer a loss of ten percent on the other. तो एक गॉट पर जो वो उसको टेन परसेंट का जो वो लॉस हुआ, एक पर जो वो उसको टेन परसेंट का जो वो गेन हुआ, मतलब कि प्रॉफिट हुआ, ठीक है। तो प्रॉफिट और लॉस जो वो टोटल दोनों का जो वो टेन परसेंट ही हुआ। तो आप सोचेंगे कि आ, उनको जो वो कोई भी नो लॉस नो प्रॉफिट हुआ होगा, नहीं, ऐसी बात नहीं होती है। इसमें जो वो आपको पता होना चाहिए कि जब भी ऐसे टेन परसेंट का लॉस हुआ, टेन परसेंट का जो वो प्रॉफिट हुआ, तो आपको जो वो जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो जो वो लॉस ही होगा, ठीक है। और लॉस जो वो कैसे निकालेंगे कि कितना परसेंट लॉस हुआ, तो फार्मूला है हमारे पास x square upon hundred percent, इतने परसेंट का जो वो लॉस होगा हमारे को, ठीक है। एक्स को मान लो कितना होता है, टेन होता, तो टेन का स्क्वायर अपॉन में आ जाएगा हंड्रेड और टेन का स्क्वायर परसेंटेज में निकलेगा आंसर, ठीक है। तो टेन का स्क्वायर हंड्रेड ही होता है, तो यहाँ पे आ गया हंड्रेड, हंड्रेड में से हंड्रेड कैंसिल हो गया तो आ जाएगा वन, तो वन परसेंट का जो वो लॉस होगा, ठीक है। इसमें औरों में जो कुछ और आ सकता है, इसको जो और दूसरे तरीके से भी किया जा सकता है, नेक्स्ट पार्ट में हम बात करेंगे क्योंकि टाइम बहुत हो चुका है। Okay, thank you and have a nice day.